बात है सन चौंसठ की। पंडित नेहरू के बारे में कहा जाता है कि सन बासठ के युद्ध में चीन से हार के बाद उन्हें अपने को संभालना बहुत मुश्किल हो रहा था और ज़्यादातर वह आराम की मुद्रा में और बेड पर ही रहते थे। ऐसे में एक पत्रकार ने, विदेशी पत्रकार ने उनसे एक इंटरव्यू लिया। तत्काल मुझे उस पत्रकार का नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन प्रसंग बहुत महत्वपूर्ण है और आज के समय में बहुत ही प्रासंगिक है। पत्रकार ने पंडित नेहरू से पूछा कि पंडित जी, आपके जीवन में सबसे कठिन घड़ी, सबसे कठिन दौर क्या रहा है? तो पत्रकार अपेक्षा कर रहा था कि शायद पंडित नेहरू उनसे सन बासठ की हार के बारे में बात करें, या शायद पंडित नेहरू जीवन की सबसे दुखद घटना गांधी जी की हत्या को बतावें, या उसके पहले अपने जेल के दिनों के या स्वतंत्रता आंदोलन के संघर्ष के दिनों के किसी प्रसंग की चर्चा करें। लेकिन वह पत्रकार तब आश्चर्य में पड़ गया जब पंडित नेहरू ने इन सारी घटनाओं में से किसी का भी उल्लेख जीवन की कठिन घड़ी और कठिन दौर या कठिन घटना के रूप में नहीं किया, बल्कि पंडित नेहरू ने यह कहा कि चुनाव के दरमियान सही कैंडिडेट का चुनाव करना और जिन्हें मैं सही कैंडिडेट न समझूं उन्हें इस बात के लिए संतुष्ट करना कि आप चुनाव के काबिल नहीं थे या कई लोग चुनाव के काबिल थे, प्रत्याशी बनने के काबिल थे, लेकिन सबसे ज़्यादा काबिल वही थे जिनकी मैंने घोषणा की है। यह समझाना मेरे जीवन की सबसे कठिन घड़ी हुआ करती थी। मुझे लगता है कि आज भी कमोबेश वही परिस्थितियाँ वर्तमान हैं कि किसी भी पार्टी का मुखिया चुनाव के समय में कैंडिडेट के चयन करने में बहुत असमंजस की स्थिति में पड़ जाता है, डिलेमा में पड़ जाता है, किंग कर्तव्य विमूढ़ हो जाता है। हाँ, भाजपा की बात करें तो मुझे लगता है कि सबसे कम कठिनाई भाजपा को होती होगी, क्योंकि भाजपा के लिए चुनाव सिर्फ चुनावी मौसम की बात नहीं है। भाजपा 24 घंटे 24 कैरेट बारहों महीने चुनावी मोड में रहती है और कैडर बेस्ड पार्टी है और इसके देवतुल्य कार्यकर्ता पूरे वर्ष भर किसी न किसी रचनात्मक या सकारात्मक कार्यक्रम में व्यस्त रहते हैं। वंदे मातरम, वंदे भारतम, नमो भारतम।